1 अगस्त 2023 से केंद्र सरकार तीन बड़े नियम लागू करने जा रही है, जिनका जानना सभी देशवासियों के लिए बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि आने वाले नियम देशवासियों के लिए परेशानियाँ खड़ी कर सकते हैं। जी हाँ, काफ़ी ऐसे देशवासी होंगे जिन्हें यह आने वाले नियम नुकसान भी दे सकते हैं। अब यह कौन से नियम हैं जो देशवासियों की जेब पर भारी पड़ने वाले हैं, वह हम आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने वाले हैं। इस वीडियो के माध्यम से आपको बताया जाएगा मोबाइल नियम, बैंक नियम, सिलेंडर नियम और भी कई बड़े नियम हैं जो केंद्र सरकार लागू करने जा रही है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आपको तमाम जानकारी देते हैं कि सरकार अब की बार कौन से नियम लागू करने जा रही है। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे हमारा छोटा सा निवेदन है कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो कृपया वीडियो लाइक कर दीजिए। तो चलिए जान लेते हैं किन नियमों से देशवासियों को हानि होने वाली है और किन नियमों से लाभ। तो आपको बता दें कि हर महीने की पहली तारीख की तरह इस बार भी 1 अगस्त 2023 से कई बड़े नियम लागू होने जा रहे हैं, जिसका असर आम लोगों की जेब पर पड़ने वाला है। दोस्तों, 1 जुलाई 2023 को भी केंद्र सरकार की तरफ से कई बड़े नियम लागू किए गए थे, जिनका नुकसान भी देशवासियों को हुआ था और फायदा भी देशवासियों को हुआ था। दोस्तों, इस बार भी अगस्त महीने में कई नियम सरकार लागू करेगी। 1 अगस्त को दोस्तों आपको कौन-कौन से नियम देखने को मिलेंगे, चलिए जान लेते हैं। अगस्त महीना शुरू होने में कुछ ही दिन शेष रह गए हैं। इन नियमों को जानना सभी देशवासियों के लिए बहुत ही ज़रूरी है। जो भी देशवासी इन नियमों को नहीं जानते हैं उनको दोस्तों समय आने पर इन नियमों का पता चलेगा, जिनसे लाभार्थियों को नुकसान भी देखने को मिलेगा। अब क्या-क्या नुकसान यहाँ पर होने वाला है वह हम आपको यहाँ पर बताने वाले हैं। अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो कृपया वीडियो को लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर भी करिएगा। तो दोस्तों, यहाँ पर सबसे पहला जो नियम है वह मोबाइल को लेकर है। देखिए, आप सभी जानते हैं कि आज के दौर में सभी देशवासियों के पास मोबाइल फ़ोन है। बच्चे से लेकर बूढ़े तक सभी एंड्रॉयड मोबाइल का इस्तेमाल कर रहे हैं। तो दोस्तों, अगर आप एंड्रॉयड इस्तेमाल, एंड्रॉयड स्मार्टफोन का इस्तेमाल करते हैं तो आपके लिए यह जानकारी बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि गूगल की तरफ से कुछ स्मार्टफोन के लिए एंड्रॉयड सपोर्ट बंद किया जा रहा है। जी हाँ, जिस मोबाइल में आप ऐप का इस्तेमाल करते हैं, चाहे वह आपकी कॉलिंग को लेकर हो, गेम के लिए को लेकर हो, या फिर कोई भी आप मोबाइल में ऐप का यूज कर रहे हैं दोस्तों, उसका सपोर्ट होना बंद हो जाएगा। और आप यह सभी जानते ही हैं कि बिना ऐप के ऐसा कोई मोबाइल ही नहीं है जिसमें ऐप ही ना हो। ऐप के बिना मोबाइल एक डब्बे के समान है, मतलब एक तरह का आप कबाड़ा भी कह सकते हैं, क्योंकि उस फ़ोन में आप कोई भी ऐप का इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे। अगर आप फ़ोन में ऐप का इस्तेमाल करते भी हैं तो वह सिक्योर नहीं होगा। और दोस्तों, गूगल की तरफ से 4.4 किटकैट के लिए एंड्रॉयड सपोर्ट बंद किया जाएगा। अब यह कौन-कौन से मोबाइल है, अब आप यहाँ पर जान लीजिए। यानी कि दोस्तों, जिन व्यक्तियों के पास 10 साल पुराने मोबाइल है, यानी कि अगर आपने 10 साल पहले कोई मोबाइल खरीदा था और आप अब भी उस मोबाइल को यूज कर रहे हैं, तो उसमें गूगल सिस्टम काम करना बंद कर देगा। दोस्तों, रिपोर्ट की माने तो यह गूगल सपोर्ट 1 अगस्त से देश भर में प्रभावित कर सकता है, यानी कि 1 अगस्त से यह जो गूगल ने घोषणा की है ऐप बंद करने की, वह एक अप्रैल से, सॉरी, 1 अगस्त से हो सकती है। अब दोस्तों, नियम नंबर 2 बैंक को लेकर है। देखिए, बैंकों को लेकर सरकार की तरफ से कई बड़े नियम लागू किए गए हैं। हालांकि हाल ही में एक और बड़ा नियम बदल दिया गया है। सभी देशवासियों के जो बैंक अकाउंट है वह अब बैंकों में ओपन हो चुके हैं, जिसके अंतर्गत 1 अगस्त 2023 से अब नए नियम लागू होने जा रहे हैं। देखिए, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया एक और बैंक को लेकर बड़ा फैसला सुना रहा है। यानी कि अगर आपका बैंक अकाउंट कोऑपरेटिव बैंक में है और कोऑपरेटिव बैंक पैसे निकालने की जो सीमा है वह निर्धारित कर दी है। अगर आपका बैंक खाता कोऑपरेटिव बैंक में है तो 1 अगस्त के बाद आप सिर्फ पचास हज़ार रुपये ही अपने खाते से निकाल पाएंगे। यानी कि बैंक में खाता रखने वाले ग्राहक पचास हज़ार से अधिक रकम अकाउंट से नहीं निकाल पाएंगे।
आपकी जानकारी के लिए बता दें कि रिजर्व बैंक ने बेंगलुरु से नेशनल कोऑपरेटिव बैंक, यानी कि बेंगलुरु में स्थित जो कोऑपरेटिव बैंक है, नेशनल कोऑपरेटिव बैंक के लिए यह नियम बनाया है, जिसमें बेंगलुरु के जो निवासी हैं, जिनका bank account national cooperative bank में है, वे अपने बैंक खाते से पचास हज़ार रुपये से अधिक पैसे नहीं निकाल पाएंगे। अब दोस्तों, बैंक का तो नियम आपने जान ही लिया है। अब चलते हैं नेक्स्ट और लास्ट नियम की ओर। वह आपका एलपीजी गैस सिलेंडर को लेकर है। देखिए, जैसे कि आप सभी जानते हैं कि हर महीने की पहली तारीख को एलपीजी गैस सिलेंडर के प्राइस में बदलाव किया जाता है। चाहे दोस्तों आप किसी भी राज्य में क्यों ना हो, सभी राज्यों के प्राइस अलग-अलग निर्धारित होते हैं। आपके राज्य में एलपीजी गैस सिलेंडर का क्या प्राइस है, आप हमें कमेंट बॉक्स में जाकर ज़रूर बताइएगा। दोस्तों, आपको बता दें कि गैस सिलेंडर का प्राइस इस बार भी बदलने जा रहा है। देखिए, 1 जुलाई 2023 को घरेलू एलपीजी गैस सिलेंडर के प्राइस में बदलाव नहीं किया गया था, लेकिन अब की बार उम्मीद की जा रही है कि जो एलपीजी गैस सिलेंडर, अगर उत्तर प्रदेश की बात करें, उत्तर प्रदेश में गैस सिलेंडर ग्यारह सौ चालीस रुपये का मिल रहा है। अब की बार उम्मीद की जा रही है कि यह सौ रुपये सस्ता भी हो सकता है, यानी कि जो एलपीजी गैस सिलेंडर आपको ग्यारह सौ चालीस रुपये में मिल रहा है, वह एक हज़ार चालीस में ही आपको मिल जाए। हालांकि अभी ऐसा कोई भी निर्णय नहीं लिया गया है, लेकिन उम्मीद की जा रही है कि 1 अगस्त के बाद घरेलू गैस की जो प्राइस है वह सरकार बदल सकती है। यदि आपका कोई भी सवाल है तो आप सवाल कर सकते हैं, आप सभी के सवालों का जवाब दिया जाएगा। जाते जाते आपसे कहना चाहेंगे कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो कृपया वीडियो को लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा। तो अब चाहते हैं आपसे इजाज़त और मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।